नमस्कार दर्शकों, यूट्यूब के मेरे चैनल में आप सबका स्वागत है। आज हम चर्चा करेंगे मीन राशि का October 2019 का राशिफल। मेरा ये राशिफल जो है आपकी चंद्र राशि पर आधारित है। आइए सबसे पहले हम देखें कि मीन राशि के लिए ग्रह गोचर क्या बना हुआ है। मिथुन राशि में राहु विराजमान है, कन्या राशि में सूर्य व मंगल की युति है, तुला राशि में शुक्र शुक्र व बुध विराजमान है और 17 अक्टूबर के बाद सूर्य भी तुला राशि में प्रवेश कर जाएँगे और जिसके कारण तुला राशि जो आपके अष्टम भाव में आती है उसमें एक नीच भंग राजयोग बनेगा। देवगुरु बृहस्पति वृश्चिक राशि में विद्यमान है आपके नवे भाव में और आपके लगन को दृष्टि दे रहे हैं। शनि महाराज दशम भाव में विराजमान है धनु राशि में और उनकी केतु के साथ युति है। तो यह है मीन राशि वालों का ग्रह गोचर। मीन राशि वो भाग्यशाली राशि है जिसके लगन के स्वामी गुरु बनते हैं और देवगुरु बृहस्पति का उनको आशीर्वाद मिला हुआ है। इसलिए मीन राशि वालों के समय ओवरऑल समय सही चल रहा है। वो अपना रूटीन का काम अक्टूबर में भी करते दिखाई दे रहे हैं। काम में कोई विशेष उखाड़ पछड़ नहीं है, कोई विशेष परिवर्तन वाली बात भी नहीं है। कुछ एक सावधानियाँ हैं जो मैं आपको वीडियो के अंत में बताऊँगी कि जिनको मीन राशि के दर्शकों को ध्यान रखना जरूरी है और अगर आप उन सावधानियों का ध्यान रख लेंगे तो ओवरऑल अक्टूबर का माह भी आपको काफ़ी अच्छे रिजल्ट दे के जाएगा। सबसे पहले बात करें हेल्थ की, हेल्थ बढ़िया रहेगी। लग्नेश गुरु अपने ही भाव को देख रहे हैं। हेल्थ अच्छी, सोच पॉजिटिव, आपके लोगों से कनेक्टिविटी बढ़ेगी, काम में मन लगेगा, काम के कार्यस्थल पर आपकी सराहना होगी। देवगुरु बृहस्पति जो है आपके दशमेश होकर मार्गी अवस्था में आपके लगन को देख रहे हैं, आपका काम के प्रति रुझान बढ़ेगा। जहाँ तक बात करें विद्यार्थी वर्ग के लिए, तो विद्यार्थी वर्ग के लिए समय पढ़ने का है। विद्यार्थी वर्ग वर्ग अगर लगकर पढ़ाई करे तो उनको अच्छे रिजल्ट मिल सकते हैं। प्रेम संबंधों के लिए मीन राशि के जातकों के लिए उत्तम समय है। आपको अपनी संतान के संबंध में भी कोई शुभ समाचार प्राप्त हो सकता है। अगर जहाँ तक हम धन की बात करें तो धनेश मंगल अपने ही भाव को दृष्टि दे रहे हैं, जो धन के लिए उत्तम संकेत है कि धनेश मंगल सप्तम भाव में विराजमान होकर अपनी अष्टम दृष्टि आपके धन भाव को देख रहे हैं। और लाभेश शनि की भी धन, धनेश मंगल पर दृष्टि है। और धन के लिए एक शुभ संकेत ये आया कि आपके अष्टम भाव में शुक्र और बुध विराजमान है। शुक्र अष्टमेश होकर विराजमान है आपके अष्टम भाव में और धन भाव को देख रहे हैं। ये इस बात का संकेत है कि अचानक ही आपको अक्टूबर के माह में कहीं से धन मिल सकता है। अब वो धन ऐसा हो सकता है कि आपने कोई इंश्योरेंस वगैरह करा रखा हो, उसका क्लेम हो, या कोई अचानक आपका कोई रिश्तेदार हो आपको कुछ दे के चला जाए, या ऐसा हो कि आपने कभी किसी को कुछ पैसा दिया हो और आपने सोचा हो मेरा पैसा तो डूब गया, पर वो आदमी आके आपको पैसा दी जाए, आपकी कहीं से पेमेंट रुकी हुई थी, वो पेमेंट आ सकती है। यानी अचानक ही आपको, आप सोचेंगे नहीं, पर अक्टूबर माह में ऐसी भी स्थिति बन सकती है कि आपका रुका हुआ पैसा कहीं से आ सकता है और अचानक आएगा आपकी लाइफ में। तो अगर हम बात करें मीन राशि के जातकों के लिए, तो अक्टूबर माह में उनके लिए धन के लिए बड़ी उत्तम स्थिति बन के आ रही है कि उनको कहीं ना कहीं से धन का सोर्स मिलता रहेगा। यह धन की उत्तम स्थिति व्यापार वर्ग के लिए काफ़ी शुभ संकेत है।
पर ग्रह गोचर कुछ इस तरीके से बन रहा है कि आपका सप्तम भाव थोड़ा सा पीड़ित हो गया है, क्योंकि सप्तम भाव से हम दो बातों का विचार करते हैं, एक तो आपके दाम्पत्य जीवन का और एक आपके व्यापार का। दाम्पत्य जीवन की अगर हम बात करें तो छठे भाव का स्वामी सूर्य आपके सप्तम में विराजमान है और सप्तम भाव का स्वामी बुध आपके अष्टम में विराजमान है। तो ये योग इस बात का संकेत है कि दाम्पत्य जीवन में कुछ आपके ऊपर नीचे उतार चढ़ाव आएँगे। पति पत्नी में कुछ विवाद होने की संभावना मीन राशि के जातकों के लिए बनती है, तो आप अपने संबंध में सावधानी बरतें। अगर कोई बात हो जाए आपके बीच में तो उसको बड़ा करने की कोशिश ना करें, क्योंकि आपके लगन पर मंगल की दृष्टि है तो आपकी क्रोध की मात्रा भी थोड़ी बड़ी रहेगी, क्रोध आपको ज़्यादा आएगा, आपकी वाणी भी कटु हो सकती है, जिससे आपके मुंह से कोई ऐसी बात निकल जाए कि पति पत्नी में विवाद और बढ़े। साथ ही क्योंकि सप्तम भाव से अपन व्यापार का विचार भी करते हैं तो आपका अपने पार्टनरशिप में, अपने अगर आपकी पार्टनरशिप में काम है तो आपके अपने पार्टनर से कोई विवाद हो सकता है। तो इसलिए अगर आप अक्टूबर माह में कोई नया काम शुरू करें तो उस पर पार्टनरशिप का काम तो बिल्कुल ना करें, क्योंकि पार्टनरशिप में काम, कोई नया काम आप पार्टनरशिप में बिल्कुल शुरू ना करें, पार्टनरशिप के लिए समय सही नहीं है। दूसरा, मीन राशि के जो जातक अपनी जॉब बदलने के बारे में विचार कर रहे थे तो इस बात का ध्यान रखें कि अक्टूबर का माह जॉब बदलने के लिए सही नहीं है। अक्टूबर के माह में जॉब बदलने में अगर बहुत ज़्यादा आपको जॉब बदलने की जरूरत पड़े तो बहुत सावधानी बरतें और कृपया अपनी कुंडली का अवलोकन करा लें, उसकी दशा वगैरह दिखा लें, कहीं ऐसा ना हो कि आपका निर्णय गलत हो जाए, क्योंकि गोचर के अकॉर्डिंग तो इस समय जॉब बदलने का सही नहीं है। जहाँ तक हम बात करें मीन राशि के जातक जो गवर्नमेंट नौकरी में है, गवर्नमेंट नौकरी में है, उनके लिए थोड़े सावधानी रखने का समय है, क्योंकि सूर्य जो सरकार का कारक है वो नीच का हो जाएगा। नीच का सूर्य होकर आपके अष्टम भाव में आ जाएगा, जिस बात का संकेत है कि ऑफिस में कुछ आपके लिए नेगेटिविटी हो सकती है कि आप अगर किसी से कोई विवाद हो जाए या आपके अफसर आप पे नाराज हो जाएं, या कभी कोई ऐसा हो कि आपके काम में कोई ऐसी कोई स्थिति हो जाए कि आपके खिलाफ कोई बात हो जाए, तो इसमें थोड़ी सावधानी बरतें। व्यापार का कारक जो मेन ग्रह है बुध, बुध से ही हम व्यापार का विचार करते हैं, पर इस समय व्यापार का कारक बुध जो है अष्टम भाव में विराजमान है। ये बात सही है, धन भाव को देख रहा है, ये स्थिति धन के लिए तो सही है, पर व्यापार में कोई नया इनिशिएटिव आप अक्टूबर के माह में मत लीजिए, कोई नया प्रोजेक्ट मत शुरू करिए। बुध की अष्टम भाव में स्थिति आपको नेगेटिविटी दे सकती है, इसलिए व्यापार के समय में सावधानी बरती है। जॉब अपनी जो कर रहे हैं उसको करते रहिए, जॉब बदलने का विचार ना करें। साथ ही आपके घर में पिता के स्वास्थ्य का आप ध्यान रखिए, पिता के स्वास्थ्य में कोई ना कोई प्रॉब्लम अक्टूबर के माह में आ सकती है, इसलिए आप थोड़ा सा उनकी हेल्थ का ध्यान रखिए। इस प्रकार अक्टूबर के माह में ये जरूरी है कि मीन राशि के जातक उन बातों का ध्यान रखें। बस आप रूटीन का काम करिए, परिवार के संग आपका समय अच्छा बीतेगा। पति पत्नी आपस में एक दूसरे की भावनाओं को समझें, आपस में सामंजस्य बना के चलें। कोशिश करें कि कोई बात का अगर विवाद हो जाए तो बात आगे ना बढ़े, उसको आगे बढ़ाने की कोशिश मत करिए, बात को वहीं संभाल लीजिए। परिवार के संग एक अच्छा समय बिताइए, अपने गुस्से पर नियंत्रण रखिए और वाहन को हमेशा सावधानी से चलाइए।
अब मैं मीन राशि के लिए वो तिथियाँ बता रही हूँ कि जो आप किसी कार्य को करने के लिए जिन तिथियों की आवश्यकता होती है, वो तिथियाँ मैं आपको बता रही हूँ, जो आपके चंद्रमा के अकॉर्डिंग शुभ हैं कि जब चंद्रमा आपका मीन का होगा, वृषभ का, सिंह का, कन्या का, धनु का या मकर का, तो चंद्रमा पॉजिटिव होगा। उस समय अगर आप किसी काम का विचार करेंगे तो काम की संभावना अच्छी हो जाएगी, सफलता की। वो शुभ तिथियाँ हैं आपकी चार व पाँच अक्टूबर, छः व सात अक्टूबर, आठ व बारह अक्टूबर, तेरह व सत्रह अक्टूबर, अठारह व तेईस अक्टूबर, चौबीस व पच्चीस अक्टूबर, छब्बीस व सत्ताईस अक्टूबर व इकतीस अक्टूबर, वो आपकी शुभ तिथियाँ हैं मीन राशि के जातकों के लिए अक्टूबर के माह में। अब मैं आपको कुछ अशुभ तिथियाँ बता रही हूँ, क्योंकि ये तिथियाँ वो हैं कि जब आपका चंद्रमा या तो चौथे घर का होगा या आठवें या बारहवें घर का, यानी चंद्रमा या तो मिथुन राशि का होगा, तुला राशि का होगा या कुंभ राशि का होगा, तो चंद्रमा नेगेटिव होगा। और ज्योतिष शास्त्र में कहा जाता है कि जब चंद्रमा चौथा, आठवां, बारहवां हो तो आप किसी महत्वपूर्ण कार्य का विचार ना करें, यात्रा को टालें और वाहन वगैरह सावधानी से चलाएँ और अपनी हेल्थ का ध्यान रखें। वो तिथियाँ आप नोट करिए, एक व नौ अक्टूबर, दस व ग्यारह अक्टूबर, उन्नीस व बीस अक्टूबर व अट्ठाईस अक्टूबर। इस प्रकार दर्शकों हमने देखा कि अक्टूबर का माह जो है मीन राशि के जातकों के लिए कोई खास जो है खास मौके के लिए तो नहीं है, पर एक ओवरऑल एक सामान्य सा महीना है। आपका परिवार के संग एक अच्छा समय बीतेगा, हेल्थ अच्छी रहेगी, धन के लिए आपको किसी प्रकार की चिंता की जरूरत नहीं है। पर आप ये सोचें कि अक्टूबर के माह में आप कोई नई चीज़ प्लान कर लें, तो ऐसा अक्टूबर का माह इतना इतना पॉजिटिव नहीं है कि आप किसी नई चीज़ को प्लान कर सकें। ना तो मैं बिजनेस के संबंध में कोई नई चीज़ प्लान करने की राय दूँगी, ना जॉब के संबंध में। तो ना तो आप जॉब बदलें, ना बिजनेस में कोई नया प्रोजेक्ट शुरू करें, दाम्पत्य जीवन में सावधानी बरतें, सरकार से जुड़े कामों में सावधानी बरतें, अपने पिता की हेल्थ का ध्यान रखें। बस ये है कि अक्टूबर के माह में जो सबसे पॉजिटिव बात यह है कि आपके लिए धन की आपको अचानक कहीं से प्राप्ति होगी। अब वो बात अलग है कि आप कहीं किसी गोपनीय व्यापार में धन लगाते हैं या आप कोई लॉटरी वगैरह खरीदते हैं या आपका कहीं पैसा रुका हुआ था, वो अचानक पैसा आने की संभावना आपके अक्टूबर माह में बनेगी। तो अक्टूबर का महीना एक तो हेल्थ के हिसाब से और धन के हिसाब से बहुत उत्तम है। हेल्थ भी अच्छी रहेगी, काम में आपका मन भी लगेगा, पर ये इतना पॉजिटिव ये महीना नहीं है कि आप सोचें कि हम इसमें कोई बड़ा महत्वपूर्ण निर्णय ले लें, क्योंकि वो महत्वपूर्ण निर्णय ना लें, थोड़ी सी सावधानी बरतेंगे तो अक्टूबर का माह आपको अच्छे रिजल्ट देगा। आगे चल के जब ग्रहों की स्थिति आपके लिए पॉजिटिव होगी तो ये समय आपके लिए और अधिक शुभ हो जाएगा। इसके साथ ही दर्शकों, अगर आप मुझसे कोई प्रश्न पूछना चाहते हैं तो नीचे कमेंट बॉक्स में अपनी डेट ऑफ बर्थ और टाइम और प्लेस दे सकते हैं और अपना प्रश्न पूछ सकते हैं। आपसे प्रार्थना है एक बार में एक ही प्रश्न पूछें जिससे मैं सभी दर्शकों के प्रश्नों का जवाब दे सकूँ। इसके साथ ही दर्शकों, अपना वीडियो समाप्त करने से पहले मेरी आप सबसे प्रार्थना है कि अगर आपने मेरा चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो कृपया मेरा चैनल सब्सक्राइब कर दें, साथ ही बेल आइकन को भी दबा दें, जिससे जब भी मैं अपने वीडियो अपलोड करूं उसके नोटिफिकेशन आपको मिल जाए और आप मेरा वीडियो देख सकें। इसके साथ ही नमस्कार दर्शकों, जय माता दी।